हाय गाइस, वापस आ गया एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम करने वाले हैं power sharing test Samsung Galaxy Z Fold 3 का। तो ये बेसिकली Samsung के महंगे फ़ोनों में एक फ़ीचर है जहां फ़ोन दूसरे वायरलेस डिवाइसेस को चार्ज कर सकता है। अब Samsung में उसको रिवर्स वायर, Samsung में उसको Power Sharing बोलते हैं, बाकी फ़ोन्स में उनको Reverse Wireless Charging बोलते हैं। सेम टेक्नोलॉजी है पर कुछ फीचर्स थोड़े डिफरेंट है, उसके बारे में हम बात करेंगे। ओके, तो यहाँ है मेरा Galaxy Fold 3। तो ये ऑलरेडी इसके ऊपर एक स्पाइजन का केस डला हुआ है जो एस पेन वाला केस है जो मैं टेस्ट कर रहा हूँ। तो आप जब इसको चार्ज, जब आपको कोई भी डिवाइस चार्ज करना होगा तो ये है इसका चार्जिंग पॉइंट। तो चाहे आप इसको चाहे तो ऐसे रख सकते हैं या फिर इसको ऐसे बंद करके रख सकते हैं और इसके ऊपर आप डिवाइस रख सकते हैं। तो अब इसको पहले तो चालू करते हैं। अब अगर आपको Wireless power Sharing चालू करना है तो आपको सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। तो ड्रॉप डाउन में मैंने यहाँ पे डाल रखा है, तो ये ऐसा दिखता है Wireless power Sharing. पर अगर आपको ये यहाँ नहीं दिख रहा तो कोई बात नहीं, आप सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाके नीचे बैटरी एंड डिवाइस केयर है, वहाँ पे जाइए। वहाँ पे आपको ऊपर बैटरी दिखेगा, बैटरी में जाइए। फिर यहाँ पे आपको Wireless power Sharing दिखेगा, ये सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से ये ऑफ है, इसको ऑन कर दीजिए। तो ये खुद भी बताता है फोल्डेड या अनफोल्डेड रूप में आप इसको रख सकते हैं। इसका लिमिटेशन सिर्फ इतना ही है कि अगर आपके फ़ोन की बैटरी 30% से नीचे जाती है तो Wireless power Sharing ऑन नहीं होगा। तो अब मैं इसको बस लॉक कर देता हूँ और फ़ोन को ऐसे रख देता हूँ। अब पहले हम फ़ोन ट्राई करते हैं, आईफोन ट्राई करते हैं। तो आईफोन उसके ऊपर रखते हैं, चार्जिंग चालू हो गया। तो आप देख सकते हैं कि कितना फास्ट था, मुझे कोई कुछ इंतज़ार नहीं करना पड़ा। अब इसको साइड में रख देते हैं। अब वन प्लस नाइन प्रो डाल के देखते हैं। आप देख सकते हैं डालते ही ये इमीडिएटली यहाँ भी डिटेक्ट कर लेता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये है एल जी जी एट एक्स। तो अब इस फ़ोन में फ़ोन तो एक्चुअली अंदर है, इसके ऊपर ये कवर है, ड्यूल डिस्प्ले वाला कवर है, और ये मैंने एक प्लास्टिक वाला होल्डर लगा रखा है जो कि इतना मोटा है। तो अब यहाँ एक तो प्लास्टिक, इधर प्लास्टिक है, इधर प्लास्टिक है, दूसरा ये जो है ये डिस्टेंस क्रिएट कर रहा है। अब आ, प्लास्टिक वाले फिर भी कंपैटिबल है, अगर आपके पास मेटल वाले होंगे तो मेटल में Wireless charging काम नहीं करता। तो अगर आपका ये इस फ़ोन में अगर मैं ये लगा दूं तो मेरा Wireless power Sharing ख़त्म हो जाएगा, मैं यूज़ ही नहीं कर पाऊँगा। तो अब मैं इसको ऐसे रख देता हूँ इधर, एक बार चेक करता हूँ Power Sharing अभी भी ऑन है कि नहीं। ओके, ऑन है। अब मैं इस फ़ोन को इधर रख देता हूँ, अब उसने डिटेक्ट तो किया, कोशिश भी कर रहा है वो, आपको आवाज़ सुनाई दिया होगा, पर क्योंकि इसमें इतना डिस्टेंस है फ़ोन और इसके बीच में, आप देख सकते हैं कि इतना डिस्टेंस है, तो ये चार्ज नहीं कर पाएगा। अब मुझे इस फ़ोन को कवर से निकालना पड़ेगा या फिर ये वाला जो पार्ट जो मैंने स्टैंड लगाया है वो मुझे निकालना पड़ेगा। अब मैं एक और बार चेक कर लेता हूँ, क्योंकि नॉर्मली ऐसे जब ये डिटेक्ट करता है कि चार्ज नहीं कर पा रहा तो वो ऑफ हो जाता है। तो मैं दोबारा ऑन कर देता हूँ और अब इसके ऊपर हम ये फ़ोन रखते हैं एंड ये इमीडिएटली चार्जिंग चालू हो गया। तो ये चार्जिंग कर रहा है। तो फ़ोन्स के साथ इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट एक चीज़ आपने देखा जो प्रॉब्लम आता है वो है जो इसके दोनों फ़ोन के बीच में प्लास्टिक या फिर मेटल, दोनों प्लास्टिक अगर है तो कम से कम प्लास्टिक, मेटल है तो चलेगा ही नहीं, तो मेटल तो होना ही नहीं चाहिए। तो अब ये कंफ्यूजन क्लियर हो गया। अब देखते हैं छोटे डिवाइसेस। ये है ईयरफोन्स, तो ये है मेरा Samsung का बड्स प्रो, आप देख सकते हैं डालते ही ये चालू हो गया और ये ऑफ भी हो गया क्योंकि हंड्रेड परसेंट चार्ज है। तो अगर हंड्रेड परसेंट चार्ज है तो ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करेगा और देखेगा डिवाइस फुल्ली चार्ज और ऑफ हो जाता है। तो अब हम दोबारा से चालू कर देते हैं। अब ये वाला डालते हैं, ये हंड्रेड परसेंट चार्ज नहीं है। अब आप देख सकते हैं ये चार्जिंग चालू हो चुका है। अब ये है एप्पल का एयरपॉड्स प्रो, तो क्या ये एप्पल के डिवाइस को चार्ज करता है? हाँ, तो एयरपॉड्स प्रो भी इसके साथ कंपैटिबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये है वन प्लस का बड्स प्रो, ये भी चार्ज हो रहा है, इसको भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये सब डिवाइसेस काम कर रहे हैं। अब इसका जो यूनिक फीचर है वो है ये कि ये Samsung के वॉचेस को भी चार्ज कर सकता है। बाकी कोई भी फ़ोन Samsung के वॉचेस को चार्ज नहीं कर सकता, कोई भी पावर बैंक Samsung के वॉचेस को चार्ज नहीं कर सकता सिवाय Samsung के खुद के Power Sharing पावर बैंक के। तो अब मैं दिखाता हूँ। अब ये चीज़ मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। अब मैं अपने Samsung के वॉच को डायरेक्टली अपने फ़ोन के साथ ही मैं चार्ज कर सकता हूँ। अब मुझे कोई डिफ़िकल्टी नहीं है। अब मुझे अगर मैं कहीं टूर पे भी जा रहा हूँ तो मुझे अपनी घड़ी का चार्जर लेके साथ में घूमने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरा फ़ोन ही मेरे घड़ी को चार्ज कर लेता है। तो ये चीज़ यूनिक है इसके लिए। अगर आपके पास Samsung का वॉच हो तो कोई भी वॉच, मैं इसके साथ Gear S three, Samsung watch three, Samsung watch two और एक्टिव, एक्टिव टू सब ट्राई कर चुका हूँ, सारे के सारे चार्ज होते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। तो ये इसका एक यूनिक फीचर है जो सिर्फ Samsung के महंगे डिवाइसेस में है। महंगे डिवाइस बोले तो एस सीरीज़, नोट सीरीज़ और फ्लिप। तो इसके नीचे अगर आपके पास एम ए वगैरह वगैरह सब सीरीज़ है उनमें Reverse charging है ही नहीं, तो वो सपोर्ट है ही नहीं, तो सिर्फ इनमें है। तो काफ़ी लोग मुझसे ये सवाल पूछते हैं कि उनके फ़ोन्स पे काम नहीं कर रहा, क्योंकि उनके फ़ोन्स में ही वो फीचर नहीं है, Wireless charging है ही नहीं। तो अब एक लास्ट टेस्ट। अब एक चीज़ जो मुझे इसका सबसे अच्छा लगता है, ये तो अच्छा लग ही रहा है, साथ में एक और चीज़ अच्छा लगता है वो ये है कि मैं अब यहाँ फ़ोन को चार्ज कर सकता हूँ। तो अब यहाँ मैं फ़ोन चार्ज कर रहा हूँ और साथ में Wireless power share भी ऑन कर देता हूँ, तो अब क्या कर सकता हूँ मैं कि मैं फ़ोन को भी चार्ज कर रहा हूँ और अपने घड़ी को भी चार्ज कर रहा हूँ। तो अब इस सिचुएशन में मुझे बार-बार घड़ी को अलग से चार्ज और फ़ोन को अलग से चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है। ये डायरेक्टली एक चार्जर मैं फ़ोन में डाल देता हूँ और उसके बाद ये फ़ोन को भी चार्ज करता है और घड़ी को भी चार्ज करता है। तो ये फीचर आपके दूसरे डिवाइसेस में नहीं है, जैसे मेरे वन प्लस में वो फीचर अवेलेबल नहीं है। वन प्लस फ़ोन को जब आप चार्ज कर रहे होंगे तो वो Reverse Wireless Charging बंद हो जाता है। यहाँ वो नहीं होता, यहाँ काम करेगा और जैसे ही आपका डिवाइस फुल्ली चार्ज हो जाएगा Reverse Wireless Charging अपने आप बंद हो जाता है। तो वो मुझे बहुत ही अच्छा फीचर लगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ज़्यादातर आपके क्वेश्चंस मैं आंसर कर चुका हूँ। अगर आपको कोई और डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मुझसे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा इन्फॉर्मेशन, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और चैनल के एंड में आपको अवेलेबल है। तो और अगर आपको सेम वीडियो किसी और लैंग्वेज में जैसे मलयालम या इंग्लिश में देखना हो तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो बस इतना ही इस वीडियो के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, SCRIBE कीजिए। मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। Bye bye.